नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का आपके अपने YouTube चैनल में जिसका नाम है guide of mad. दोस्तों बात करते हैं आज फिर से एक और नए पॉइंट्स की। दोस्तों जैसा कि आप लोग मेरी स्क्रीन अभी देख रहे हैं, यहाँ पर busy accounting software का ये अगला video है। इसमें मैं आप लोगों को कुछ पहले जानकारियां दे दूं, उसके बाद मैं आप लोगों को ये बिल बनाना सिखाऊंगा और कई टाइप के बिल हम लोग को बनाने हैं। यहाँ पर क्या-क्या है वो टाइप हम लोग वो बात करेंगे। तो चलिए सबसे पहले तो मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि जब आप लोग busy software के अंदर बिल बनाते हैं तो आपको कौन-कौन सी इंफॉर्मेशन यहां पर फीड आउट करनी पड़ती है। सबसे पहले तो आप यहां देखें, यहां पर आपको मेन दिखाई दे रहा होगा। उसके बाद आप लोग देखें तो आप लोगों को नेक्स्ट पॉइंट यहां पर डेट डालने का ऑप्शन है, ये तो आप लोगों को हर सॉफ्टवेयर में मिलता ही मिलता है। साथ में यहां पर अगर आप देखें तो यहां पर आपको एक इंफॉर्मेशन मिलती है जहां पर आपको वाउचर नंबर यानी कि इनवॉइस नंबर डालना पड़ता है। उसके बाद आपको यहां पर टाइप बताना पड़ता है। अब टाइप दोस्तों दो तरह का होता है। यहां पर अगर बात करें आप डायरेक्ट परचेस कर रहे हैं या आप ऑर्डर के अगेंस्ट में परचेस कर रहे हैं। अगर आप ऑर्डर के अगेंस्ट में परचेस कर रहे हैं तो उसके लिए भी मैंने आपका, आपके लिए एक video बना रखा है, आप लोग जाकर वो वॉच कर लीजिएगा। आई बटन में उसका लिंक होगा, डिस्क्रिप्शन में भी मैं दे दूंगा। साथ में यहाँ पे बहुत ही अच्छा पॉइंट आप लोगों को देखने को मिलता है, वो है परचेज टाइप। दोस्तों परचेज टाइप क्या है, यहां पर आपको बताएगा कि किस टाइप का GST आपको लगाना है। जैसे कि आपकी पार्टी अगर विद इन स्टेट है तो आप लोगों को लोकल लेना होगा, और अगर आपकी पार्टी इंटर स्टेट है तो आपको यहां पर आई GST लेना होगा। तो ये भी बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। उसके साथ साथ आप यहां पर पार्टी क्रिएट करेंगे और यहां पर आपको गुड्स और सर्विस दोनों को क्रिएट करने का मौका मिलेगा। और एक और पॉइंट है यहां पर, अगर आप यहां देखें तो अभी आपके पास यहां पर जो है गुड्स आ रहे हैं। दोस्तों यहां पर अगर बात करें तो दो चीजें और आ सकती हैं, और वो है क्या, पहला, अगर हम लोग GST में काम कर रहे हैं तो हमें सबसे पहले तो गुड्स की बात करनी होगी। नंबर टू, हम लोग बात करेंगे यहां पर Capital goods की, और नंबर थ्री, हम लोग बात करेंगे कि हम लोग सर्विस की ट्रांजेक्शन्स कैसे करते हैं। तीनों ही केस में अगर मैं बा-, आपसे बात करूं, तीनों ही केस में आपको यह ध्यान रखना है कि तीनों ही केस में आप लोगों को यहां पर आइटम का इस्तेमाल करना पड़ेगा, क्योंकि इसके लिए ऐसा provision नहीं है जैसा कि टैली प्राइम में होता था कि आप इसे मोड को चेंज कर लें कि item mode, particular mode, Tally Prime में होता था, ऐसा यहां पर नहीं है। और साथ ही बहुत ही बढ़िया ऑप्शन यहां पर दिया गया है कि जो टैक्स कैलकुलेशन स्क्रीन है वो अलग से गिवन है यहां पर, तो यहां पर आप लोगों को ज्यादा मेहनत नहीं करनी है। टैक्स कैलकुलेशन स्क्रीन में एक और फायदा आप लोगों को मिलेगा, लेजर्स आप लोगों के पास पहले से बने होंगे सीजीएसटी, एसजीएसटी और आईजीएसटी का, वो ऑटोमेटिकली डिपेंड करेगा इस चीज पर कि आपका यहां पर आप क्या लेते हैं। अगर आप यहां पर ले रहे हैं लोकल तो उसकी वजह से आपका यहाँ पे सीजीएसटी और एसजीएसटी आ जाएगा, और अगर आप यहाँ पे लेते हैं आपका लोकल नहीं लेते हैं, आप यहाँ पर आईजीएसटी चेक करते हैं, मान लीजिए कि लोकल की जगह पर आप आईजीएसटी लेते हैं तो यहाँ पर आपको आईजीएसटी देखने को मिलेगा। इस तरीके से ये provision काम करता है। अब चलिए दोस्तों देखते हैं किस तरह के क्वेश्चंस हमारे सामने आएंगे और हम लोग ये तीन टाइप के जो इनवॉइसेस है यहाँ पर बनाकर चेक करेंगे। दोस्तों आप देख सकते हैं मेरे सामने पेपर है और इस पेपर में आप देख सकते हैं चैप्टर फोर, चैप्टर थ्री तक हमने कर लिया था। अब हम चैप्टर फोर पर आ रहे हैं और चैप्टर फोर में अगर आप यहाँ पर चेक करें तो आप लोगों के सामने इंफॉर्मेशन, पहला ही क्वेश्चन आप लोगों को दिखाई दे रहा है और वो क्या है कि परचेज करना है आपको फर्नीचर और यहाँ पर ये एक Capital goods है और यहाँ पर एक और चीज है कि आपको परचेज करना है विद इन स्टेट पार्टी से, क्योंकि यहाँ पर जो GST नंबर दिया है पार्टी का वो दिल्ली का दिया हुआ है, तो यहाँ पर आपको विद इन स्टेट पार्टी लेनी है और साथ में यहाँ पर जो, अ, पार्टी क्रिएट करनी है वो फर्नीचर वर्ल्ड है और GST का जो रेट है वो बारह परसेंट है। तो सारी इंफॉर्मेशन आपको गिवन है, बस आपको ये ट्रांजैक्शन करनी है। तो चलिए इस ट्रांजैक्शन को शुरू करते हैं और फिर आपको चेक कराते हैं। तो दोस्तों देखिए सबसे पहले हमें यहाँ पर क्या करना है, परचेज की ट्रांजैक्शन करनी है और उसको करने के लिए हम यहाँ पर चलते हैं परचेज पर और परचेज पर ऐड करते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर आपको ऐड करना है, मेन लीजिएगा यहाँ पर, अ, जो है सीरीज आपकी मेन रहेगी। तारीख आप बताइए क्योंकि क्वेश्चन में आपको तारीख भी गिवन है, तो यहाँ पर आप तारीख डाल दीजिए फोर जुलाई और फोर जुलाई डालने के बाद आपको वाउचर नंबरिंग यहाँ पर गिवन नहीं है तो आप यहाँ पर वन लेकर आगे बढ़ सकते हैं। अब दोस्तों आपको परचेज का टाइप दिखाई दे रहा होगा जो कि आपको पता ही है, क्योंकि आपका ये पार्टी लोकल है तो यहाँ पर आपको आईजीएसटी नहीं लोकल पार्टी लेनी होगी और लोकल GST बारह परसेंट लेना होगा। पार्टी क्रिएट करते हैं जो कि है फर्नीचर वर्ल्ड, तो हम लोग यहाँ पर एफ थ्री के साथ पार्टी क्रिएट करेंगे। फर्नीचर वर्ल्ड पार्टी को जब हम क्रिएट करेंगे तो उसका ग्रुप रखेंगे क्रेडिटर, क्योंकि यहाँ पर ये पार्टी क्रेडिटर है। उसके साथ साथ हम लोग यहाँ पर एंटर करते हुए इसका GST नंबर जो है एंटर कर देंगे और GST नंबर हमारे सामने यहाँ पर गिवन है और हमें सिर्फ इसे कॉपी करके क्या करना है, पेस्ट करना है। उसके बाद एंटर करेंगे और एंटर करने के बाद एफ टू से इसे सेव कर देंगे। तो दोस्तों ये तरीका था सिंपल सा पार्टी क्रिएट करने का। मटेरियल सेंटर में मेन स्टोर आप ले सकते हैं। अगर आपका मटेरियल सेंटर नहीं आ रहा है तो कोई बात नहीं है, इससे कोई इश्यू नहीं है, मटेरियल सेंटर आए ना आए इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। इनपुट सर्विस यहां पर लीजिएगा आईटीसी एलिजिबिलिटी। अब यहां पर इनपुट गुड्स एंड सर्विस लेना है क्योंकि आप लोग यहां पर देखिए, अब दोस्तों आईटीसी एलिजिबिलिटी में आपको यहां पर लेना है capital goods and service, because reason is that आप लोग जो अभी डील कर रहे हैं वो फर्नीचर है और फर्नीचर Capital goods माना जाता है, यानी कि फिक्स एसेट। तो यहां पर आपको आइटम क्रिएट करना है और आइटम किस तरह से क्रिएट होगा यहां पर एफ थ्री प्रेस करके। लेकिन आप देखिए दोस्तों अभी अगर आप आइटम यहां पर क्रिएट करेंगे तो एक चीज नोटिस करिए, कि जैसे ही आप यहाँ पर आइटम क्रिएट कर रहे हैं, आप देखिए यहाँ पर आइटम मास्टर आ रहा है, लेकिन जो आप क्रिएट करने वाले हैं वो एक फर्नीचर है। अब फर्नीचर एक आइटम नहीं होता, वो एक लेजर होता है, यानी एक अकाउंट्स होता है। तो हमें यहाँ पर आइटम नहीं क्रिएट करना है, पर आइटम क्रिएट करते हुए ही हमें फर्नीचर क्रिएट करना है। कैसे? अब दोस्तों बनाएंगे तो हम उसे आइटम ही, लेकिन उसे कनेक्ट जरूर करेंगे। यहां पर उस आइटम का नाम लिखेंगे, यानी यहां पर हम लोग कनेक्टिविटी के लिए उसे परचेज अकाउंट के साथ कनेक्टिविटी के लिए हम लोग उसे कनेक्ट कर देंगे फर्नीचर के लेजर के साथ। तो देखिए दोस्तों यहां पर आपको कनेक्टिविटी करनी पड़ेगी। तो चलिए देखते हैं कैसे हम लोग यहां पर कनेक्टिविटी करेंगे और कैसे हम आइटम बनाएंगे। तो सबसे पहले हम लोग यहां पर चलते हैं। तो सबसे पहले हम लोग यहां पर चलते हैं और आइटम का नाम लिखते हैं, दैट्स कॉल्ड फर्नीचर। और फर्नीचर बनाते समय आप एक चीज ध्यान रखिए, यहां पर आपको लेना होगा यूनिट के अंदर एनए, क्योंकि आप लोगों को यूनिट नहीं बतानी है, उसका एक अमाउंट बताना है। एंटर करते हुए आप आगे बढ़िए और यहां पर आपको जब कनेक्टिविटी करनी है फर्नीचर को किसके साथ, एक लेजर के साथ। ये एक आइटम मास्टर है और आप चाहते हैं इसकी कनेक्टिविटी किसके साथ हो जाए, लेजर के साथ हो जाए। तो आपको क्या करना होगा, इसको आपको स्पेसिफाई हेयर करना होगा। और जैसे ही आप स्पेसिफाई हेयर करेंगे, उसके बाद स्पेसिफाई हेयर करने के बाद आपको यहां पर प्रेस करना होगा F3, और F3 प्रेस करते ही आप यहां पर नया लेजर क्रिएट करेंगे। अब आप चेक कर सकते हैं, जैसे ही आपने यहां पर F3 किया तो आप देखें यहां पर आपका अकाउंट मास्टर आ गया है। तो अब आप अकाउंट मास्टर के साथ इसका रिलेशनशिप बनाएंगे तो यहां आपको अकाउंट मास्टर बनाना पड़ेगा, कौन सा, फर्नीचर। तो यहां पर आप फर्नीचर बनाइए और ये जो है आपका किस ग्रुप में जाएगा, जो कि है फिक्स एसेट, और यहाँ पे डेप्रिसिएशन का कोई रेट आपको गिवन नहीं है। एंटर करते हुए आप आगे बढ़े और यहाँ पर F2 से इसे एक्सेप्ट कर दे। तो जैसे ही आपने F2 से एक्सेप्ट करा, उसके बाद आप चेक करिए कि ये जो आइटम मास्टर है ये ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो गया है किसके साथ। आप चेक करें, ये जो आइटम मास्टर है यानी आपने आइटम बनाया है स्टॉक आइटम, बट ये अब स्टॉक आइटम नहीं रह गया है, इसका कनेक्शन हम लोगों ने जोड़ दिया है एक लेजर के साथ। आप देख सकते हैं इसका कनेक्शन लेजर के साथ ऑटोमेटिकली जुड़ गया है, जिसकी वजह से अगर आप यहां देखें तो इसका कनेक्शन लेजर के साथ जुड़ने की वजह से अब ये एक लेजर ट्रीट किया जाएगा, एक आइटम नहीं ट्रीट किया जाएगा। तो इसका जो भी इंपैक्ट पड़ेगा वो एक लेजर पर पड़ेगा, आइटम पर नहीं पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और अब देखते हैं हमारे पास इस ट्रांजेक्शन को कर लेता हूं मैं F2 से एक्सेप्ट, और एक्सेप्ट करने के बाद एंटर करते हैं। और अब देखिए आपका कर्सर ऑटोमेटिकली जो है अमाउंट पर चला गया। और अब आप अमाउंट बताइए कितने का अमाउंट आप लोगों को यहाँ पे बताना है, जो कि है बीस हजार रुपए। और बीस हजार रुपए बताने के बाद नेक्स्ट लाइन में आइए और उसके बाद F2 से यहां पर आ जाइए, क्योंकि आपको टैक्स लगाना है, और F4 से इस पर GST लगा दीजिए। देखिए GST, GST भी लग चुका है, CGST और SGST, और आपको लेजर भी क्रिएट नहीं करने। F2 प्रेस करिए, सेव करिए और वाउचर नंबरिंग हो गई आपकी। बिल रेफरेंस नंबर 1 बन गया और आपका ये जो प्रोडक्ट है, ये जो गुड्स है, Capital goods की एंट्री कंप्लीट हुई। तो इस तरीके से आप Capital goods की एंट्री कर सकते हैं। चलिए दोस्तों बात करते हैं अगली एंट्री पर, और इसमें अब आपको ध्यान रखना है अगली एंट्री क्या है।
दोस्तों देखिए अगली एंट्री में आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है आपने एक टेलीफोन बिल रिसीव किया है, किससे? वोडाफोन कंपनी से। अब टेलीफोन बिल रिसीव किया है तो सीधी सी बात है यहाँ पर एक परचेज ट्रांजैक्शन है और ये टेलीफोन बिल जो है एक सर्विस एंट्री है, क्योंकि आपने टेलीफोन बिल की सर्विस ली है, टेलीफोन की सर्विस ली है वोडाफोन कंपनी से। तो आपका, आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर टेलीफोन एक्सपेंस बनाना पड़ेगा और ये एक सर्विस एंट्री है, मोड आपको वही रखना है। चलिए देखते हैं कैसे करेंगे। इसके बाद एंटर करते हैं, यहाँ पर मेन लेने के बाद आप तारीख बताएंगे जो कि है 5/7, और 5/7 बताने के बाद वाउचर नंबरिंग फिर से आपको नहीं गिवन है तो 2 ले लीजिए। और क्योंकि आपका GST इस पार्टी का जीरो सेवन ही है तो लोकल पार्टी है और यहाँ पर जो रेट ऑफ GST है वो 18% है। पार्टी हम लोग क्रिएट करेंगे F3 के साथ। पार्टी कौन सी है यहाँ पर? वोडाफोन। तो वोडाफोन पार्टी आप क्रिएट कर लीजिए और वोडाफोन पार्टी क्रिएट करने के बाद आप यहाँ पे ग्रुप ले लीजिए। क्या है आपका ग्रुप? वो है आपका ग्रुप, देखिए यहाँ पर क्रेडिटर। क्रेडिटर लेने के साथ साथ आपको एंटर करना है और एंटर करते हुए यहाँ पर जो है GST नंबर को आप लोग पेस्ट कर देंगे। तो GST नंबर हम लोग ले लेते हैं, यहाँ से सिलेक्ट कर लिया मैंने GST नंबर और सिलेक्ट करके इसे कॉपी कर लिया और अब मैं इसे पेस्ट कर दूंगा यहाँ पर और पेस्ट करने के बाद एंटर करेंगे और सेव कर देंगे F2 के साथ। तो सेव कर दिया, उसके बाद आप इसे यस कर दे और यहाँ पर Capital goods नहीं, इस बार इनपुट सर्विस लेना है और सर्विस लेने के बाद आप यहाँ पे बताएंगे आइटम, तो आइटम का नाम, क्योंकि इस बार फिर से वही बात आ गई कि आपको आइटम के अंदर ही सर्विस का भी काम करना है, तो यहीं पर F3 प्रेस करिए। अब बना तो आप एक सर्विस रहे हैं लेकिन वो आइटम सर्विस के साथ कनेक्ट हो जाएगा, ये आप जानते ही हैं। तो कैसे करेंगे, लिखते हैं सर्विस का नाम जो कि है टेलीफोन बिल। अब ये एक आइटम तो नहीं है लेकिन ये सर्विस है। अभी सर्विस के लिए आप लोग काम कर रहे हैं और यहाँ पर एनए लेने के साथ साथ आपको सिर्फ एंटर करते हुए नीचे आना है और नीचे यहाँ पर स्पेसिफाई हेयर करते हुए सर्विस के लेजर के साथ इसकी कनेक्शन कर देनी है। और सर्विस का लेजर आपका क्या बनेगा, वो भी अगेन टेलीफोन बिल ही बनेगा। दो लेजर, दो लेजर यानी दो लेजर कह रहा हूं मैं, एक आइटम और एक लेजर दोनों सेम बनेंगे। आप यहां ध्यान रखिए ये इस बार इनडायरेक्ट एक्सपेंस के अंदर बनेगा, तो यहां पर आपको इनडायरेक्ट एक्सपेंस लेना है और F2 से इसे सेव कर दीजिए और उसके बाद आप देख सकते हैं कनेक्शन बन चुका है। यहां पर आप चेक करें तो आपका कनेक्शन टेलीफोन बिल का जो कनेक्शन है वो टेलीफोन बिल के लेजर के साथ बन चुका है। तो ऑटोमेटिकली अब इस पर जो GST भी लगेगा या कुछ भी लगेगा तो एक सर्विस ट्रीट किया जाएगा। तो दोस्तों बहुत ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। चलिए बात करते हैं, इस एंट्री को सेव कर लेते हैं और सेव करते हुए आगे बढ़ते हैं। और अब आप देखें आपका कर्सर डायरेक्ट अमाउंट पे जा रहा है, जिसका अमाउंट आपको यहां पर देखकर लिखना है। तो अमाउंट।
अमाउंट आपका है सोलह सौ रुपए, तो आप लोग यहाँ पर सोलह सौ रुपए डाल दीजिए जो आपका अमाउंट है। उसके बाद आप F2 press करिए और F4 press करके GST चार्ज कर दीजिए। बेसिकली बहुत सिंपल तरीके से आपकी एंट्री कंप्लीट हो चुकी है। अब F2 से आप सेव कर दीजिए, एंटर कीजिए F2 and then F2 save, ये हो गया आपका एंट्री कंप्लीट। उसके बाद आइए दोस्तों बात करते हैं तीसरी एंट्री की। तीसरी एंट्री में आप सेल कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ देखिए आपका जो कॉन्सेप्ट है वो आपको ये बता रहा है कि आपने एक सर्विस जो है इश्यू किया है, बिल ऑडिटिंग का एक बिल इश्यू किया है आपने। बहुत ध्यान से देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपने ऑडिटिंग का एक जो सर्विस है वो लिया है, ठीक है जी। पार्टी को इश्यू किया है बिल, तो इसका मतलब आप सर्विस को सेल कर रहे हैं, तो सेल करते समय आपको एंट्री पास करनी है। चलिए देखते हैं कैसे आप एंट्री पास करेंगे। सेम है, सर्विस का बिल है, तो चलिए बनाते हैं इसको भी इसी तरीके से। लेकिन सेल्स के लिए आपको इस वाउचर को छोड़ना पड़ेगा, तो आपको यहाँ पर प्रेस करना होगा F6 और F6 press करने के बाद आप यहाँ पर सेल्स ओपन कर लेंगे। अब सेल्स में आप तारीख बताइए, तारीख क्या है, तो तारीख यहाँ देखिए आप लोगों को दी हुई है, क्या तारीख आपको दी है यहाँ पर फाइव सेवन, तो यहाँ पर आप फाइव सेवन डाल दीजिए बहुत ही सिंपल तरीके से, पांच सात। उसके बाद आपको यहाँ पर एंटर करना है और एंटर करने के बाद सेल्स टाइप, दोस्तों यहाँ पर सेल्स टाइप क्या है, सेल्स टाइप आपको लोड लेना है। यहाँ पर देखिए बताया नहीं है कि पार्टी कहाँ की है, विद इन स्टेट है या आउटसाइड स्टेट है, या उसका GST नंबर भी गिवन नहीं है, तो हम लोग यहाँ पर मान लेंगे कि जो पार्टी है वो विद इन स्टेट है, तो लोकल ले लेते हैं। और इसका जो GST है, GST रेट वो आपको बताया है अठारह परसेंट, तो लोकल पार्टी GST अठारह परसेंट ले लेंगे। उसके बाद आप यहाँ पे F3 से पार्टी क्रिएट करेंगे और पार्टी का जो नाम है वो है गैलेक्सी लिमिटेड, तो यहाँ पर आप गैलेक्सी लिमिटेड बनाएंगे और गैलेक्सी लिमिटेड का लेजर एंटर करते हुए आप लोग यहाँ पे ग्रुप लेंगे। ग्रुप क्या रहेगा आपका, ग्रुप रहेगा आपका डेटर, और डेटर बनाने के बाद आप इसे एंटर करते हुए नीचे आएंगे और यहाँ पर अनरजिस्टर्ड ले लेंगे बिकॉज आपको GST नंबर नहीं पता है इनका। यस कर दीजिए। यस करने के बाद आप यहाँ पर आइए एंटर करते हुए और यहाँ पर जो प्रोडक्ट है, अभी प्रोडक्ट तो आपका सिर्फ सर्विस है, यहाँ पे प्रोडक्ट तो है नहीं, तो सर्विस की एंट्री अगर आप कर रहे हैं तो बहुत ही सिंपल तरीके से यहाँ पे सर्विस की जो एंट्री है आप कर सकते हैं। यहाँ पर F3 से आप क्रिएट करिए सर्विस का नाम और वो है ऑडिटिंग सर्विस। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था ऑडिट सर्विस, तो ऑडिट सर्विस का कनेक्शन आपको बिठाना पड़ेगा। और यहाँ पर आप देखिए बहुत ध्यान से पॉइंट, अ, समझना बहुत जरूरी है आप लोगों को। इस बार आपको सेल्स अकाउंट के साथ कनेक्शन बिठाना है, परचेज के साथ नहीं। तो यहाँ पर स्पेसिफाई हेयर करिए और यहाँ पर ऑडिट सर्विस का एक लेजर क्रिएट कर दीजिए जो कि आपका रहेगा इनडायरेक्ट इनकम के अंदर, क्योंकि इस बार आप लोगों ने सर्विस को किया है सेल, तो यहाँ पर आपको इनडायरेक्ट इनकम लेना होगा। F2 से करिए इसे सेव और येस कर दीजिए। उसके बाद आपका कनेक्शन हो चुका है, F2 press करिए और येस कर दीजिए। ये हो गया आपका आइटम। उसके बाद आपको अमाउंट बताना है, तो अमाउंट है नाइंटी टू थाउजेंड रुपीज का। उसके बाद एंटर कीजिए और F2 के साथ यहां पर आ जाइए बिल सन्ड्रीज के अंदर, आप F4 से जो है GST लगा देंगे। उसके बाद F2 से इसे सेव कर दीजिए। तो ये जो है आपकी एंट्री कंप्लीट हो चुकी है। तो दोस्तों अब मैंने आपको दिखाया कि तीन तरह की एंट्रीज मैंने आपको चेक करा दी है। अब एक बार ये एंट्री भी कर लेते हैं जो कि है परचेज की, लेकिन इस बार आप आइटम परचेज कर रहे हैं और वो भी नॉर्मली आइटम ही खरीद रहे हैं। तो चलिए देखते हैं, इस बार परचेज करते हैं एक आइटम और कैसे करेंगे, आइए चेक करते हैं। दोस्तों आइटम परचेज करने के लिए सबसे पहले आपको जाना होगा परचेज के लिए, तो F6 press करें, परचेज पर आ जाइए, एंटर प्रेस करिए। एंटर प्रेस करने के बाद आप बताइए डेट, तो यहाँ पर आपको डेट देखने को मिलेगा 6/7, तो 6/7 डेट डाल दीजिए। वाउचर की जो नंबरिंग है वो आपको यहाँ पे गिवन है, वो है MB, और MB वाउचर की नंबरिंग आप यहाँ पे डाल दीजिए, पेस्ट। और यहाँ पर जो पार्टी है वो आउटसाइड स्टेट है क्योंकि ये 27 है और यहाँ पे आउटसाइड स्टेट है तो आईजीएसटी लगेगा और वो भी कितना परसेंट, 18%। तो यहाँ पर आप लगा दीजिए। और पार्टी जो है मोजर बियर लिमिटेड जो है आप क्रिएट करिए, तो यहाँ पर मोजर बियर लिमिटेड जो है आप पार्टी क्रिएट करेंगे और यहाँ पर एंटर करते हुए इसे बनाएंगे क्रेडिटर। और क्रेडिटर बनाने के बाद इसका GST नंबर आपको डालना है, लेकिन उससे पहले आपका इसका स्टेट बताना पड़ेगा। तो स्टेट है महाराष्ट्र, और महाराष्ट्र स्टेट बताने के बाद आप यहाँ पर जो है इसे इसका GST नंबर जो है कॉपी करिए और पेस्ट कर दीजिए। उसके बाद यस करेंगे, यस करने के बाद आप F2 press करके इसे सेव करेंगे और सेव करते हुए एंटर मारेंगे और यहाँ पर आप लोग, अ, goods, input goods and service ले लेंगे और यहाँ पर आपको आइटम क्रिएट करने हैं और आइटम में सिर्फ आपको यहाँ पर बनाना है एक आइटम जो कि है आपका डीवीडी। अगर आपका आइटम पहले से बना होगा तो आप यहाँ पे नहीं बनाएंगे और उसे ऑल्टर कर सकते हैं, या तो आपका बना हो या तो आपका नहीं बना हो, तो कोई बात नहीं है। यहाँ पर आप आइटम ही बनाना है तो यहाँ जनरल लीजिए, जनरल लेने के बाद इसे पीसेस में बताइए और एंटर करते हुए यहाँ पर टैक्स की कैटेगरी बहुत ध्यान से दोस्तों, जो कि टैक्स की कैटेगरी थी, और यहाँ पर बता दीजिएगा जरूर कितनी है, 18%। तो टैक्स की कैटेगरी बता दीजिए क्योंकि बाद में अगर दिक्कत हुई इस आइटम पर तो हम लोग यहाँ पर GST ऑटोमेटिकली चार्ज हो जाएगा। ये कब काम आएगा मैं आपको बताऊंगा। F2 ऐसे सेव कर देते हैं। उसके बाद आपको क्वांटिटी पूछ रहा है तो क्वांटिटी बता दीजिए, 50 पीसेज है और रेट है आपको 600 रुपए से। उसके बाद आप लोग को इसमें और कुछ चार्ज नहीं करना है और F2 press करते हुए आप यहाँ पर आ जाइए और F2 press करने के बाद आप यहाँ पर F4 से बिल पे GST लगा दीजिए। उसके बाद आपको इसे F2 से सेव कर देना है। तो दोस्तों बहुत ही सिंपल तरीके से ये एंट्री जो है पास हो चुकी है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये एंट्री भी अच्छे से समझ में आ चुकी होगी। अगर आप लोगों को कोई समस्या है तो मुझे कमेंट सेक्शन में पूछिए। आने वाली वीडियोस में मैं आप लोगों को आगे की एंट्रीज बताऊंगा, तो आगे की एंट्रीज के लिए मुझे नेक्स्ट वीडियो में जरूर देखिए। Thank you so much for watching my video. Have a wonderful day दोस्तों, हैप्पी लर्निंग, बाय।